आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार मौजूद आसाहियों को मजबूत करने के तरीकों पर चर्चा भी की देखे ये रिपोर्ट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक दिवसी नेपाल दौरे पर है पीम मोदी वायुसेना के हेलिकॉप्टर से लुम्बनी पहुझे लुम्बनी में नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादु देवबा ने उनका स्वागत किया इस दौरान पीम मोदी ने नेपाल के प्रधानमंत्री के सार बैठक भी की इस बैठक में दोनों नेताओं के दीच, बिकास, पनबिजली और संपर्क जैसे कई छेत्रों को लेकर द्वीपक्षिय सहयोग बढ़ाने पर चचप्चा भी हुई लुम्बिनी बुद्धिष्ट उनिवर्सिटी, काठमंडू उनिवर्सिटी और त्रिभिवन उनिवर्सिटी में भारत का सहयोग और प्रयास इसके बड़े उदारन है मैं इस छेत्र में अपने आपसी सहयोग के विस्तार के लिए और भी कई बड़ी संभावनाएं देखता हूँ हम इन संभावनाओं को और भारत नेपाल के सपनों को साथ मिलकर साकार करेंगे हमारे सक्षम युवा सभलता के सिखर पर बढ़ते हुए पूरी दुनिया में बुद्ध की सिख्षाओं के संदेश वाहाग बनेंगे दरसल नेपाल के प्रधानमंत्री देवबा के निमंत्रण पर पियम मोधी का ये बुद्ध पूरिमा के अफसर पर लुम्बनी का एक द्विसी दौरा था पियम मोधी की ये 2014 के बाद से पांचवी नेपाल यात्रा है दचडी नेपाल के तराई मैदानों में इस सिख्ष लुम्बनी बौध धर्म के सबसे पवित्र स्थानों में से एक है क्योंकि यहाँ भगवान बुद्ध का चन्वुआ था नेपाल पहुँचने के बाद पियम मोधी लुम्बनी के माया देवी मंदिर में दर्शन करने पहुँचे उन्होंने बहुत उपासक की तरह पीले कपड़े भी पहने तो वहीं अपने दोरे से पहले पियम मोधी ने कहा था कि हमारे नेपाल के साथ संबन अधुटी है दोनों देशों के बीच सब्भितागत और लोगों से लोगों के संबन हमारे कड़ीबी रिष्टों की स्थाई इमारत पर खड़े है मेरी इस यात्रा का देश समय की कौसाटी पर खड़े उत्रे इन संबन्दों को और मजबूत करना है प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी अकसर ही अलग-अलग जगा के दोरे पर रहते हैं और जब भी वो विदेश की यात्रा पर रहते हैं तो उनका ध्यान देश की जो इस्तिती है और जो संबन्द है उसको और मजबूत करने पर होता है यहार रुकेंगे एक छोट इस ब्रेक के लिए जल्द हाजिर होंगे आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार